आज मैं लाई हूँ पटल और आलू की शानदार सब्ज़ी जो आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। इसके लिए मैंने पटल को पूरी अच्छी तरह से छील लिया है और उसके बीज को आप ये देख ही सकते हैं मैंने निकाल दिया और दो आलू को मैंने क्यूब में काट लिया है। तो अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो मैंने दो चम्मच तेल लिया है और उसके अंदर मैंने एक चुटकी हींग डाला है और दो टमाटर को मैंने पीस लिया है। हाय एवरीवन, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, ये जो सब्ज़ी मैं आज बना रही हूँ आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है और इसमें कोई भी ज़्यादा तेल मसाले की तो आवश्यकता ही नहीं है। ये बिन मसाले वाली सब्ज़ी है और आप एक बार बनाइएगा तो आपको पता लग ही जाएगा कि ये बहुत ही शानदार और टेस्टी होने वाली है। इसको आप पूरी पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और मैंने एक से दो बार टमाटर चलाने के बाद मैंने इसमें आलू और पटल को एक साथ ही डाल दिया। आप देखिए टमाटर इसी पे उसका फिर भी कलर कितना अच्छा आया है। और उसके बाद मैंने इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक, हल्दी हाफ चम्मच और एक चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। अगर आप कुछ ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं तो आप मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अब एक से दो बार मैंने चला दिया और इसके अंदर मैंने पानी डाल दिया। पानी बहुत ज़्यादा ना डालें क्योंकि इसके अंदर कोई प्याज वगैरह ज़्यादा मसाला वगैरह कुछ नहीं है जिससे ग्रेवी आपको थिकनेस होगी। और मैं कुकर के ढक्कन को बंद कर दी और चार विसिल आने का इंतज़ार करते हैं। तो हमारा विसिल हो गया कंप्लीट, आप देख सकते हैं। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो देखिए हमारा ये सब्जी बन गया है और मैं इसको एक से दो बार अच्छी तरह से थोड़ा चला लेती हूँ। अच्छी तरह से पक चुका है। आलू जो है एक से दो आलू मैं इसमें तोड़ देती हूँ ताकि जो हमारी ग्रेवी हल्की पतली है वो हल्की सी गाढ़ी हो जाए, क्योंकि इसके अंदर पतली ग्रेवी अच्छी लगती है। अब आप देख सकते हैं मैं आँच तो बंद कर दी हूँ पर हाफ चम्मच मैं इसमें गरम मसाला डालती हूँ क्योंकि सब्जी हमारी गर्म है तो ऐसे ही वो पक जाएगी और उसकी खुशबू भी रह जाती है इसमें। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। अब मैंने इसके लिए एक तड़का तैयार किया है जिसमें मैंने लिया हाफ चम्मच घी, आप चाहे तो तेल भी ले सकते हैं। और इसके अंदर मैंने डाला है हाफ चम्मच पाँच फोरन और दो साबुत लाल मिर्च। इसको अच्छी तरह से हमें पका लेना है खुशबू आने तक। और उसके बाद हमें इस तड़के को सब्जी के अंदर डाल देना है और एक मिनट तक हमें कुकर को बंद रखना है।